हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे इलेक्ट्रॉन बॉन्ड्स के बारे में और जानेंगे ये एक बार फिर चर्चा में क्यों है। हाल ही में इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने पाँच राज्यों में होने वाले विधानसभा चुनाव की तारीखों की घोषणा कर दी है। लेकिन चिंता का विषय ये है कि चुनावी बॉन्ड को चुनौती देने वाली याचिका, जो कि चुनावी फंडिंग पर प्रश्न चिन्ह उठाती है 2018 सितंबर से कोर्ट में निलंबित पड़ी हुई है, जो कि हमारे देश में चुनावी प्रक्रिया की पारदर्शिता पर सवाल उठाती है। चुनावी बॉन्ड का जिक्र सबसे पहले 2017 के आम बजट में किया गया था। हम बात कर रहे हैं चुनावी बॉन्ड के बारे में। यह एक प्राइमरी नोट की तरह होता है, जिसके ऊपर उसकी वैल्यू या उसका मूल्य लिखा होता है। यह बॉन्ड व्यक्तियों द्वारा, संस्थाओं द्वारा, संगठनों द्वारा अपनी राजनीतिक पार्टियों को पैसा दान में देने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। Interesting facts about electoral bonds. ये चुनावी बॉन्ड हज़ार, दस हज़ार, एक लाख, दस लाख और एक करोड़ रुपए के मूल्य में उपलब्ध होते हैं। हमारे late ex finance minister Arun Jaitley ji ने इलेक्ट्रॉन बॉन्ड से जुड़ी जानकारी को लोकसभा में 2018 में पेश किया था, जिसमें बताया गया था जिसमें बताया गया था कि केवल वही राजनीतिक दल ही चुनावी बॉन्ड प्राप्त करने योग्य हैं जो representation of the people act 1951 की धारा 21 ए के तहत पंजीकृत है और जिन्होंने बीते आगामी चुनाव में एक परसेंट मत प्राप्त किया है। बॉन्ड के लिए दानकर्ता को अपनी सारी जानकारी केवाईसी बैंक को देना होगा। इन इन बॉन्ड को स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की चुनिंदा शाखाओं से खरीदा जा सकता है। बैंक के पास इस बात की जानकारी होगी कि कोई चुनावी बॉन्ड किसके द्वारा खरीदा गया है। जिस दिन जिस दिन बॉन्ड खरीदा गया है उस दिन से पंद्रह दिन तक यह मान्य रहेगा और पंद्रह दिन के अंदर आपको इसे अपनी इच्छा अनुसार अपनी पार्टी को देना होगा, नहीं तो ये अमान्य घोषित कर दिया जाएगा। इस पर बैंक द्वारा कोई ब्याज नहीं दिया जाता। प्रत्येक तिमाही की शुरुआत में बॉन्ड दस दिनों की खरीद के लिए उपलब्ध होते हैं। लोकसभा चुनाव के वर्षों में ये तीस दिन के अतिरिक्त दिए जाते हैं। जनवरी, अप्रैल, जुलाई, अक्टूबर मंथ्स में बॉन्ड्स दिए जाएंगे। The bank will full information about the purchasers. Bank के पास पूरी जानकारी होगी बॉन्ड खरीदने वाले की, और सभी पॉलिटिकल पार्टी को, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को अपनी इलेक्ट्रॉन बॉन्ड की जितनी भी उन्हें डोनेशन मिला है उसकी जानकारी देनी होगी। इस व्यवस्था के तहत ना तो फंड देने वाले का नाम की घोषणा की जाती है और ना ही फंड लेने वाले नाम की घोषणा की जाती है। यह व्यवस्था राजनीतिक जानकारी की स्वतंत्रता पर सवाल उठाता है और अनुच्छेद 19 वन ए की अवहेलना करता है। साथ ही ये राजनीतिक वित्त में पारदर्शिता के मूल सिद्धांत की भी अवहेलना करता है। यह प्रणाली उन कॉरपोरेट्स की पहचान छिपाने में मदद करती है जो राजनीतिक दलों, विशेष रूप में सत्ताधारी दल। और दूसरी तरफ देखें तो चुनावी बॉन्ड केवल एसबीआई के माध्यम से ही खरीदे जाते हैं। कई आलोचकों और मीडिया संस्थानों का तर्क है कि सरकारी बैंक होने के नाते सरकार इन पर निगरानी रख सकती है। चुनावी बॉन्ड के माध्यम से विदेशी फंडिंग प्राप्त करने संबंधी कोई शर्त नहीं है, जिसमें आर्थिक रूप से कंगाल हो रही कंपनी, जिसे सेल कंपनीज भी कहते हैं, वो भी फंड दे सकती है, जिससे कोई भी बाहरी संगठन पार्टी से गठजोड़ करके चुनावी बॉन्ड के जरिए अपने इरादों को अंजाम भी दे सकता है। जैसा कि नीचे लिखा हुआ है, foreign funding, corporation accountability, donation record, shell companies, influence, transparency, इन सब की कमी देखी गई है, जिससे कि चुनावी बॉन्ड्स काफ़ी चर्चा में है। चुनावी बॉन्ड के समर्थकों ने यह तर्क दिया है कि चुनावी बॉन्ड केवल cheque, demand draft, direct debit card या इलेक्ट्रॉनिक क्लियरिंग के माध्यम से ही खरीदा जा सकता है, जो कि काले धन की प्रवाह को रोकेगा। यह दावा पूरी तरह से समस्या के जड़ को नज़रअंदाज करता है। आयकर अधिनियम का प्रावधान है जिसके तहत राजनीतिक दलों को बीस हज़ार से कम के दानों के स्रोतों का खुलासा करने से छूट दी गई है। इलेक्शन कमीशन ने यह पाया है कि अधिकतर पार्टी ने इस फ़ायदा उठाया है और बड़े-बड़े नगद दानों को छोटे-छोटे नगद दानों में कन्वर्ट कर कन्वर्ट कर दिया गया है। Political funding by electoral bond, जैसा कि मैंने पहले बताया कि रूलिंग पार्टी को ज़्यादा फ़ायदा देखने को मिलता है। 2019 के लोकसभा इलेक्शन में बीजेपी को टोटल फंडिंग 2410 करोड़ रुपए हुई थी, जिसमें से 60 परसेंट एक हज़ार चार सौ पचास करोड़ Electoral Bonds के जरिए हुई थी। और वही दूसरी तरफ कांग्रेस पार्टी को टोटल फंडिंग 918 करोड़ रुपए हुई थी, जिसमें से इकतालीस परसेंट तीन सौ तिरासी करोड़ Electoral Bonds के ज़रिए हुई थी। यदि हम इलेक्शन कमीशन की एक रिपोर्ट पर नज़र डालें जिसका ग्राफ आपको देखने को मिल रहा है, तो 2004 और 5 से लेके 2017 और 18 के बीच में बीजेपी का ग्राफ धीरे-धीरे 2014 के बाद से ऊपर जाता हुआ दिख रहा है, वहीं कांग्रेस का ग्राफ 2014 के बाद से धीरे-धीरे नीचे जाता हुआ दिख रहा है। ईयर 2019 की बात करें तो तीन नेशनल पार्टी को टोटल Electoral bond एक हज़ार नौ सौ इकतीस करोड़ रुपए प्राप्त हुए हैं। वहीं सबसे ज़्यादा बीजेपी को एक हज़ार चार सौ पचास करोड़ रुपए प्राप्त हुए हैं। वहीं दूसरे नंबर पे कांग्रेस और तीसरे नंबर पे तृणमूल कांग्रेस को प्राप्त हुए हैं। इस वीडियो की पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी और आप हमारे साथ एफबी और इंस्टा पे जुड़ सकते हैं। धन्यवाद।